यूपी के प्रयाग राज जिले के बोरा थाना छेत्र में बीती राध कमलेश कुमार भार्ती के घर में चोरों ने धारदार हत्यारों और प्रिस्टेल के बल पर मारपीट करतेवे जमकर लूट पाट Twice अग्याद चोरों ने घर में गुस कर नगती समेच सोने चांदी के आबूशुडों पर हाथ साथ किये विरोध करने पर घर के परिजनों को जम कर मारा पिता गया जिसमें कमलेश की पत्नी गंबीर रूप से घायल है सूचना पर पहुंची पुलिस ने जाज परताल कर घायलों को सामुदाइक स्वास्त केंद जस्रा में भरती कराया गटना का संजान लेते वे एसेसपी सरशेष्ट त्रपार्थी ने पुलिस को सक्थ हिदायत दी कि जल्द ही इस मामले का खुलासा कर अपरालियों की धर पकड़ की जाए बारा थाना क्षेत्र के इंतरगत एक गाउं है गाउं से बाहर एक व्यक्ति कमलेश जो है घर में एक मणी बना करके सड़क के किनारे रहते हैं जहां उनकी एक छोटी सी दुकान है और सिलाई का काम भी करते हैं कल रात को जब वो अपने पत्नी और बच्चों के साथ वहां पर सोये हुए थे कुछ अग्यात बेक्ति आये जो हुने चोरी का प्रयास किया घर के लोग जब जग गए उसे में देखते हुए तो इनके साले जो सड़क के दूसरी तरफ सो रहे थे गुंटी में वो भी आये और समने मिल के उनको पकड़ने का प्रयास किया लेकिन वहां से वो चोर जो घर के अंदर घूसे थे चोरी से वो भाग निकले लेकिन कुछ साथ वो छोड़ गए हैं जिनके आधार पर और इसा बताय जा रहा है कि उनको पाचानते भी है जिप नाम नहीं जानते हैं उनको अरिष्ट किया जा रहा है टीम लगी हुई है सिग्रियों लो उनको अरिष्ट कर लिए जाएगा किस तरह की जड़ना आपके साथ है तो आधा रहा है स्टाए जिनका मतर कमा ऐताय जोड़ा जोड़या उनका आधा जोड़ रागा उनका और तुरंके हमारे अवरत कि लफिए पकड़क थैख लाथे मेरे घिर तेब आउरत किमया साला कमा रहे उनका रहे हम सब्सा निकान किति इसाथ ही कगा है kभागा हम सिल कितने लोग के लगभव ले गए हूँगी एक लाग ते लुग में उनका मोबाइल चपल चंथा पकड़ा गया है कितने का समान लग भर ले गए हूँगी एक लाग तक कि लगए हुए हुए अब आधा किलो करदन है एक पॉक चागल एक मंगल सूथ है क्या नाम है आपके? कमलेश ये जो छोटा है आपके? अब पत्मी है कौन सा गाँ? धरा डेरा क्या आपने राद में चोरियों ने कवाद पुलिस को सुज़ना दी? हाँ साहब कितने समय दिये थी? घटना हो एक बाद आधा घंटा कवाद देश और दुनिया की सबसे पहले खबर पाने के लिए हमारे चैनल अलाइट 24 निउस को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें